नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजीव और आप देख रहें आमानत नौलेज दोस्तों आजम जानकारी प्राप्त करेंगे कि आमानत का सर्टिफिकेट ओरिजिनल है या डूपलिकेट इसको कैसे पता करेंगे तो इसकी जानकारी आजम प्राप्त करेंगे दोस्तों और जाने स सारे सब्सक्राइबर ने कॉल करके पूछा भी तो मैंने सुचा क्यों ना इसके इस तरह से बताऊं ताकि आप लोगों को सकी जानकारी मिल सके तो दोस्तों अमानत का जो है कोर्स कर लेते हैं ठीक है कहीं साथ दिन कहीं अब्वे दिन कहीं six months ठीक है इस तरह से कड़के बैट से आपने आमानत का कोर्स किया है वह संस्थान अगर रेजिस्टर्ड है रेजिस्टर्ड है तो क्या होगा कि उनका वेवसाइट भी प्रस्नल होगा ठीक है तो ऑनलाइन भी आप उसे चेक कर सकते हैं ठीक है ऑनलाइन उनके प्रस्नल वेवसाइट को खोल सकते हैं और फिर और और आप जो हुआ पर जो है उस तरह से खाका तैयार आता है जिसमें आप रेज्टेशन अपना रेज्टेशन नमटर जो होता है वह जो डाल कर आप अपने बाइंअ को कर सकते हैं और एक है कि आप और neighbor कहीं से किये हैं तो offline भी पता कर सकते हैं जहां से रेजिस्टेशन उनका हुआ है या फिर उनका head branch जहां है वहाँ पर जाकर आपको जो पर्मान पत्र दिया गया है क्या उसका register maintain हुआ है या नहीं हुआ है तो वहाँ से भी आप offline पता कर सकते हैं और रह गई कि आपने अगर सर्वेर का कोर्स किया है सर्वेर से तो वहाँ पर तो मतलब है कि online ही आपको मिल जाएगा ठीक है क्योंकि अधिकतर जो है सर्वेर का जो कोर्स किया जाड़ा है वह गर्णमेंट के अंतरगत किया जा रहा है तो वहाँ से आपको जाली certificate होनी की संभावना नहीं होती है और वहाँ पर तो आपको online में एकदम से पता हो ही जाएगा तो इस तरह से हम जाच कर सकते हैं और जाच करने के जढ़ेख था तापक झिलीयालव draft थैंक्स